Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका क्वेश्चन नंबर आपका फिफ्थ रहने वाला है। इससे पहले हमने एक से लेकर चार तक सभी एक एक करके जो है डिस्कस कर लिए हैं। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की, ठीक है। ये आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। शॉर्ट आंसर टाइप आपके क्वेश्चन है, ठीक है। और जितने भी आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है वन टू एट यूनिट के सभी यूनिट के हमने लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया है। अगर आपने नहीं देखा तो आप उनको देख लें, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की, और आज हमारा क्वेश्चन नंबर कौन सा है, फिफ्थ है, ठीक है। इसके बारे में हम जानेंगे कि ये आपसे क्या कह रहा है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। चैनल को क्या कर देना है, सब्सक्राइब कर देना है। क्वेश्चन नंबर पाँच पढ़ लो कि परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन पर टिप्पणी लिखिए। किस पर? परिवर्ती ध्रुवण ध्रुवण घूर्णन, और इसी को Mutarotation कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? Mutarotation. यह आपका लिखा हुआ आ सकता है कि Mutarotation किसे कहते हैं, या Mutarotation पर टिप्पणी लिखिए, ठीक है। तो भाई जो आपका परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन है इसी को हम क्या कहते हैं, Mutarotation कहते हैं। या अथवा आपसे और पूछ सकता है कि परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन समझाइए। परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन आपका क्या होता है, इसको आपको समझाना है, तो इस तरह से जो है आपसे पूछ सकता है, ठीक है। Mutarotation या परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन। तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि जो आपका Mutarotation है या परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन है वो आखिर क्या होता है। परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन या Mutarotation की अगर हम बात करें तो कह रहा है अल्कोहल द्वारा क्रिस्टलन करने पर क्रिस्टलीय ग्लूकोज के जलीय विलयन का विशिष्ट घूर्णन कितना, 110 डिग्री है। कितना है? तो यहाँ पर हम Mutarotation की बात कर रहे हैं। इसमें एग्जाम्पल क्या ले रखा है, ग्लूकोज। एग्जाम्पल क्या है आपका, ग्लूकोज है, ठीक है। क्या है आपका, ग्लूकोज एग्जाम्पल है। तो इसमें क्या है भाई, अल्कोहल द्वारा क्रिस्टलन करने पर क्रिस्टलीय ग्लूकोज के जलीय विलयन का, किसका, जो आपका क्रिस्टलीय ग्लूकोज है उसका कैसा विलयन है, जलीय विलयन है, ठीक है। उसका विशिष्ट घूर्णन कितना है, 110 डिग्री है। कितना है, प्लस 110 डिग्री है, यानी कि डेक्स्ट्रोरोटेटरी जो रखे रहने पर घटकर धीरे धीरे प्लस 52.5 हो जाता है। घटकर कितने हो जाता है, बावन पॉइंट पांच हो जाता है, ठीक है, घटकर। कह रहा है इसी प्रकार पिरिडीन द्वारा क्रिस्टलन प्राप्त कर, क्रिस्टलन करने पर प्राप्त क्रिस्टलीय ग्लूकोज के जलीय विलयन का विशिष्ट घूर्णन। अभी क्या था आपका, अल्कोहल द्वारा क्रिस्टलन वाला, ठीक है, उसका जलीय विलयन था। अब क्या है आपका, किसका, पिरिडीन, पिरिडीन द्वारा क्रिस्टलन करने पर प्राप्त क्रिस्टलीय विलयन, ग्लूकोज के जलीय विलयन का क्रिस्टलीय ग्लूकोज के जलीय विलयन का विशिष्ट घूर्णन कितना है? 19 यानी कि 19 डिग्री होता है, जो कि रखे रहने पर धीरे धीरे बढ़कर बावन पॉइंट दो पाँच हो जाता है। कितना हो जाता है? बावन पॉइंट पाँच हो जाता है। कह रहा है इस प्रकार ग्लूकोज विलयन के विशिष्ट ध्रुवण घूर्णन में होने वाले परिवर्तन को परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन या Mutarotation कहते हैं। इसी कंडीशन को हम क्या कहते हैं? Mutarotation या परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन के नाम से जो है जानते हैं, ठीक है। अब देखो इसमें हुआ क्या है, ये जो हमने ग्लूकोज का जलीय विलयन लिया था, क्या लिया था? फिर ग्लूकोज का हमने जलीय विलयन लिया था, ठीक है, जिसका आपका विशिष्ट घूर्णन कितना था? 110 डिग्री सेंटीग्रेड। इसको रखा रहने देने पर ये घटकर कितना हो गया? 52.5, कितना हो गया अभी? 52.5 हो गया, ठीक है। तो मान लो ये क्या आपका ग्लूकोज है, क्या है आपका? ग्लूकोज है, ठीक है। इसमें क्या है, कह रहा है विशिष्ट घूर्णन कितना है? 110, जो रखा रहने देने पर कितना हो जाता है? बावन पॉइंट दो हो जाता है, ठीक है। तो विशिष्ट घूर्णन की अगर हम बात करें तो कितना है आपका? 110 डिग्री सेंटीग्रेड है, ठीक है। कितना है आपका? 110 डिग्री सेंटीग्रेड है, जो कि धीरे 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 घटकर कहाँ पहुँच जाता है आपका? धीरे धीरे घटकर बावन पॉइंट पाँच पे पहुँच जाता है, ठीक है। बावन पॉइंट पाँच डिग्री पे जो है आपका पहुँच जाता है, जो कि आपका कितना हो जाएगा? धीरे धीरे घटकर आपका हो जाएगा 52.5। ये किसका था आपका? किसका था? अल्कोहल द्वारा क्रिस्टलन करने पर, ठीक है। और दूसरा हमने, दूसरा क्या है आपका? दूसरा आपका है <clears throat> सेकंड, किसका है आपका? पिरिडीन द्वारा, ठीक है। किसके द्वारा? पिरिडीन द्वारा क्रिस्टलन करने पर प्राप्त क्रिस्टलीय ग्लूकोज के जलीय विलयन का विशिष्ट घूर्णन कितना होता है? 19, ठीक है, जो कि आपका बढ़कर कितना होता है? 52 हो जाता है। कितना हो जाएगा आपका? 52 हो जाएगा, ठीक है। तो यही जो आपका <clears throat> घूर्णन है, इसी में जो आपका चेंजेस दिखाई दे रहा है, ठीक है, यही घटना आपकी क्या कहलाती है, इसी को हम कहते हैं Mutarotation या परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन के नाम से जो है इसको जानते हैं, ठीक है। इसका कारण यह है कि जो आपका अल्फा डी ग्लूकोज होता है, ठीक है, अल्फा डी ग्लूकोज का आपका ध्रुवण विशिष्ट ध्रुवण घूर्णन कितना है? 110 डिग्री है। कह रहा खुली श्रृंखला के माध्यम से बीटा डी ग्लूकोज का कितना है? 19 डिग्री, ठीक है, में परिवर्तित हो जाता है। क्या हो जाता है? किसके माध्यम से? जो आपका अल्फा डी ग्लूकोज है, जिसका स्पेसिफिक रोटेशन कितना है? 110 डिग्री है, खुली श्रृंखला के माध्यम से, ठीक है, बीटा डी ग्लूकोज में जो है कन्वर्ट होता हो जाता है, जिसका रोटेशन कितना होता है? 19 डिग्री होता है, ठीक है। तो अल्फा से कहाँ कन्वर्ट हो रहा है आपका? बीटा डी ग्लूकोज में।
कह रहा है साम्य अवस्था में, किसमें, साम्य अवस्था की अगर हम बात करें तो साम्य अवस्था में अल्फा डी ग्लूकोज, ठीक है, कितना होगा इसका रोटेशन आपका 112 डिग्री, कितना हो जाएगा साम्य अवस्था में, यानी कि जो आपकी साम्य अवस्था होगी उसका रोटेशन कितना होगा आपका 112, ठीक। अल्फा रूप लगभग तिरसठ परसेंट, बीटा रूप लगभग सैंतीस परसेंट में पाया जाता है। अब इनमें आपका एक अल्फा रूप प्राप्त होता है, दूसरा आपका बीटा रूप, लेकिन दोनों का आपका जो परसेंटेज है वो कितना है, एक का थर्टी सिक्स है, दूसरे का, एक का सिक्सटी थ्री है, दूसरे का थर्टी सेवन है, ठीक है। सिक्सटी थ्री आपका अल्फा रूप वाले का है और थर्टी सेवन आपका बीटा रूप वाले का है। तो यहाँ पर आपका अल्फा और बीटा रूप जो है यहाँ पर आपके लिखे हुए हैं, ठीक है। ये आपका क्या है, अल्फा डी ग्लूकोज या अल्फा रूप, ये आपका क्या है, बीटा डी ग्लूकोज या आपका बीटा रूप है, ठीक है, बीटा डी ग्लूकोज या आपका बीटा रूप है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें इस वाले कार्बन से क्या लगा होता है आपका सी ओ एच और एक जगह क्या लगा हुआ है आपका एच, ठीक है। और ये जो आपका ये कौन सी फॉर्म है, ये आपका एल्डिहाइडिक रूप है, यानी कि ऊपर वाला जो कार्बन नंबर वन होगा उस पर आपका सी एच ओ ग्रुप पाया जाता है, ठीक है। कौन सा ग्रुप पाया जाता है, सी एच ओ ग्रुप जो है पाया जाता है। तो ये क्या हो जाता है आपका एल्डिहाइडिक फॉर्म हो जाता है, ठीक है, किसका, ग्लूकोज का। ये क्या है आपका अल्फा डी ग्लूकोज है। तो अल्फा डी ग्लूकोज में क्या होता है, कार्बन नंबर आपका फर्स्ट और कार्बन नंबर आपका फिफ्थ, ठीक है, one two three four five, इनके बीच में एक ऑक्सीजन रिंग पाई जाती है। क्या पाया जाता है, ऑक्सीजन रिंग पाई जाती है। इसी तरह से इसमें क्या होता है, जो आपका बीटा डी ग्लूकोज होता है इसमें one two three four five and six, पहला कार्बन और इसका छठवां कार्बन, सॉरी इसमें भी आपका पहला, इसमें आपका पहला और पांचवें कार्बन के बीच में जो है ऑक्सीजन रिंग पाई जाती है, ठीक है। तो ये क्या हो जाता है आपका बीटा डी ग्लूकोज और ये क्या हो जाता है आपका अल्फा डी ग्लूकोज हो जाता है, ठीक है। तो इसका अल्फा डी इसी की संरचना आपकी दूसरी क्या कहलाती है, अल्फा डी ग्लूकोपायरेनोज। क्या होता है, अल्फा डी ग्लूकोपायरेनोज, जो आपका रिंग टाइप बनता है, ठीक है। कुछ इस तरह से जो आपका बनाया जाता है वो आपका क्या हो जाएगा अल्फा डी ग्लूकोज पायरेनोज, और ये क्या हो जाएगा बीटा डी ग्लूकोपायरेनोज, ठीक है। अल्फा डी और बीटा डी ग्लूकोपायरेनोज आपका जो है ये हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो था आपका आज का परिवर्तित ध्रुवण घूर्णन या Mutarotations पर टिप्पणी, उसके बारे में थोड़ा बहुत लिखना, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपने समझ लिया होगा, अच्छे से सीख लिया होगा, ठीक। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ और तैयारी अपने अच्छे से करते रहिए। Thanks for watching and share the video.